nalcha स्थित स्थानीय राजवाड़ा चौक में शनिवार को भव्य कलश शोभा यात्रा के साथ दो दिवसीय पांच कुंडीय गायत्री यज्ञ का शुभारंभ हो गया।
युवा जागृति अभियान के तहत गायत्री तीर्थ शांति कुंज हरिद्वार के निर्देश अनुसार परिवारजन टोली के कर्मकांड में संचालित दो दिवसीय अनुष्ठान गायत्री परिवार के सहयोग से किया जा रहा है, जिसमें दिनांक बीस मार्च शनिवार दोपहर तीन बजे से कलश यात्रा निकाली गई। दिनांक इक्कीस मार्च रविवार को दोपहर दो बजे से कन्या कौशल शिविर एवं विद्यारंभ संस्कार संपन्न हुआ। रात्रि आठ बजे से दीप महायज्ञ चौबीस घरों में देवस्थान एवं गंगा जल वितरण किया जाएगा। nalcha से विनीत यादव की रिपोर्ट।
आज जो nalcha में कार्यक्रम किया गया गायत्री परिवार का, तो इसमें गांव-गांव आप करते हो कार्यक्रम, तो क्या संदेश देना चाहते हो आप?
सर्वप्रथम परम सत्ता गुरुदेव को प्रणाम करते हुए, गुरुदेव और माता जी के सूक्ष्म पुस्तक का ध्यान करते हुए जो आपने प्रश्न पूछा है उसके बहुत ही सराहनीय प्रश्न है आपका कि हम ये क्या कर रहे हैं। वैसे हम एक उद्देश्य लेकर आए हैं, हर हर गंगे घर घर गंगे। अभी जो हमारे हरिद्वार में कुंभ मेला चल रहा है, तो उस समय हम लोग का पहुंचना, माँ गंगा का पूजन यजन करना हमारी संस्कृति का एक बहुत बड़ा अंग है, लेकिन हम नहीं जा पा रहे। तो वहाँ से एक उद्देश्य देकर हमें भेजा है हमारे जो अखिल विश्व गायत्री परिवार के कुलाधिपति है डॉक्टर प्रणव पंड्या जी, डॉक्टर चिन्मय पंड्या जी, उनकी उपस्थिति में हमें कहा है हर हर गंगे घर घर गंगे को पहुंचाना है, हरिद्वार आपके द्वार। इस भाव से हमको गंगा जलियाँ दी गई है। और गंगा क्या है, गंगा हमारी पवित्रता है, हमारी स्वच्छता है, हमको कैसे रहना चाहिए, ये सब वो संदेश लेकर आपके गांव में हम nalcha में, वैसे तो पूरे भारत देश में नहीं, सारे विश्व में हर हर गंगे घर घर गंगे का कार्यक्रम चल रहा है। तो अभी इसी उद्देश्य में हम लोगों ने nalcha में भी कार्यक्रम रखा है। वैसे इसके पहले हमारे जो भाई साहब है, इन्होंने चौबीस घरों में उपासना गंगा माँ की करवाई और उसके बाद में ये पूर्णाहुति के रूप में पंचकुंडी यज्ञ करवाया है। और पंचकुंडी यज्ञ के माध्यम से कल कलश यात्रा निकली, उसमें बहनों ने अपने सिर पर कलश धारण किए और बड़े ही उत्साह के साथ, उमंग के साथ में पूरे गांव का भ्रमण किया। शाम को प्रवचन हुए और उसके साथ में बतलाया गया कि यज्ञ क्या है, भारतीय संस्कृति के माता पिता कौन है, यज्ञ पिता और गायत्री माता। ये उद्देश्य के साथ में रात का प्रवचन आज सुबह पूर्णाहुति के रूप में पंचकुंड यज्ञ किया, उसमें संस्कार करवाए गए और संस्कारों में पुंसवन संस्कार का महत्व बताया गया कि माता पिता यदि हो अज्ञान तो बच्चे कैसे बनेंगे महान। नारी संस्कृति, नारी जागरण के हेतु हम लोग ये कार्य करें, क्योंकि इक्कीसवीं सदी नारी सदी है, तो नारी को आगे आना ही पड़ेगा। इसी उद्देश्य, इसी भाव के साथ में हम हर हर गंगे घर घर गंगे का उद्देश्य लेकर हम पहुंच रहे हैं।
आपका नाम?
मेरा नाम है श्रीमती सोना कुशवाहा, जिला खरगोन, तहसील महेश्वर से हमारी पूरी टीम आई है। हमारे साथ में हमारी ये बेटियां भी इस कार्य में हैं, हमारे भाई लोग हैं, सभी सभी सहयोगी हैं और इस कार्य को हम मिलजुल कर करते हैं ताकि हमारा देश सशक्त बने और संस्कारवान बने। हम।
गायत्री परिवार के nalcha में कार्यक्रम लगातार होते रहे हैं, तो आप इसमें गांव में क्या संदेश देना चाहते हो?
मैं गांव में ये देना चाहता हूँ कि युवा जो पीढ़ी आजकल भटक रही है वो इस गायत्री माध्यम से एकजुट हो, शिक्षा ले और दुर्व्यसनों से दूर रहे। यही शिक्षा गायत्री परिवार देता है।
क्या नाम?
कैलाश चंद कुशवाहा।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।